इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं आपकी HSSC group C ND भर्ती से जुड़ी चार बड़ी खबरों को लेकर। और गाइस डिटेल से जानने के लिए प्लीज़ वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहें ताकि पूरे अपडेट आप जान पाए। और गाइस अगर चैनल से पहली बार जुड़े रहो तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को भी लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। तो चलो जान लेते हैं आज की जो चार बड़ी खबरें आई हुई है। तो गाइस पहली अपडेट है कि आखिरकार हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने ग्रुप सी के बारह हज़ार पदों की पहली सूची जारी कर दी है। और जब से सीटी लागू हुआ है उसके लागू होने के बाद हरियाणा सरकार की यह पहली भर्ती हुई है। लग लग और सभी कैंडिडेट लगभग तीन साल से इस भर्ती का इंतज़ार कर रहे थे। और जैसे ही हाईकोर्ट से पाँच फरवरी 2024 को चयन सूची जारी करने पर रोक हटी, रातों रात आयोग ने लगभग बारह हज़ार पदों की चयन सूची है वो जारी कर दी थी पाँच और छः फरवरी की रात सुबह तीन बजे। और ये गाइस बीस ग्रुपों की उनसठ कैटेगरी की चयन सूची जारी की गई है। और कुछ ऐसे उम्मीदवार हैं जिन उम्मीदवारों ने आरक्षित श्रेणी के कारण सिटी में कम अंक लेकर मुख्य परीक्षा दी है, उनका चयन गाइज उन्हीं की कैटेगरी में हुआ है। और यहाँ पे यूपीएससी के आरक्षण नीति हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने ग्रुप सी के पदों की चयन सूची में लागू की है। और इस आरक्षण नीति के तहत आपकी चयन सूची जारी हुई है। उम्मीदवार ए वो जनरल श्रेणी का है और उम्मीदवार बी आरक्षित कैटेगरी से है। ए के सीटी में पचास फीसदी से ज़्यादा अंक आए हैं, मगर मुख्य परीक्षा में उसके अंक पचपन आए हैं। और वहीं पर बी के सीटी में चालीस फीसदी से लेकर उनचास पॉइंट निन्यानवे फीसदी के बीच अंक आए हैं, मगर मुख्य परीक्षा में उसके छप्पन अंक आए हैं। तो ए उम्मीदवार का चयन अनारक्षित श्रेणी में हुआ है, जबकि बी उम्मीदवार का चयन आरक्षित श्रेणी में हुआ है, भले ही उसके अंक ए उम्मीदवार से ज़्यादा है। वहीं पर अब जिन उम्मीदवारों का चयन हुआ है उनकी ज्वाइनिंग बिना देरी के होगी। और इसको लेकर मुख्य सचिव ने सभी प्रशासनिक सचिवों और विभागाध्यक्षों को निर्देश जारी कर दिए हैं। वहीं पर अगर कि हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग से जिन उम्मीदवार का चयन तीस जून तक होकर आता है उन्हें तुरंत ज्वाइनिंग दी जाएगी और उनके दस्तावेज अगले दो महीने के भीतर जांचे जाएंगे। और आप सभी को पता है कि ये जो चयन सूची जारी हुई है ये बीस ग्रुपों के उनसठ कैटेगरी के के पदों को लेकर हुई है। ये फाइनल नहीं है। इसका मुख्य कारण यह है कि अभी अन्य ग्रुपों के पेपर होने बाकी हैं। अगर उन ग्रुपों में भी इन चयनित उम्मीदवारों का चयन हो जाता है और वो दूस मतलब उसका दूसरी कैटेगरी में अगर वो उम्मीदवार चला जाता है तो उसके स्थान पर उसके उसके उससे निचले उम्मीदवारों का चयन हो जाएगा। इसलिए ग्रुप सी के सभी पदों का जब फाइनल रिजल्ट तैयार होगा तब ही मेरिट सूची जारी होगी। और वहीं पर बिना सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंकों के जिन दस हज़ार दो सौ तैंतीस का चयन हुआ है, उनके चयन पर कोई असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि यह रिजल्ट बिना सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंकों और सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंकों को जोड़कर दोनों सूची में जो कॉमन उम्मीदवार आते हैं उनका चयन किया गया है। यहाँ पे उदाहरण देकर समझाया गया कि अगर सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंकों के साथ रिजल्ट जारी करते तो 110 में से 100 उम्मीदवार आते और वहीं पर बिना सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंकों के रिजल्ट जारी करते तो सौ में एक सौ दस में से मतलब पचासी उम्मीदवार है वो चयन सूची में आते। तो अभी पचासी की चयन सूची जारी की गई है। अगर भविष्य में सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंक अदालत ने देने के लिए कह दिया तो उन उम्मीदवारों का चयन हो जाएगा जिन्हें ये अंक मिलेंगे, और अगर अंक नहीं ना लेने को लेकर फैसला आया तो उन उम्मीदवारों का चयन हो जाएगा जो इस समय बाहर रह गए हैं। और लगभग ढाई सौ उम्मीदवार ऐसे होंगे जिनका चयन इन उनसठ कैटेगरी में सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंकों के फैसले पर निर्भर करेगा। वहीं पर आप सभी को पता है कि फायर ऑपरेटर पदों पर उम्मीदवारों ने उम्मीदवार ने अपनी योग्यता के पर जो प्रमाण पत्र हैं वो अपलोड नहीं किए गए, ये ऐसा आयोग के द्वारा कहा गया है। और इस इसी के चलते उनका जो रिजल्ट है वो नाम आ, मतलब उनका रिजल्ट में नाम नहीं आया है, क्योंकि उन्होंने आयोग की तरफ से कहा गया है कि उन्होंने मतलब अपनी योग्यता से जुड़े प्रमाण पत्र हैं वो अपलोड नहीं किए हैं। और इसको लेकर बताया गया कि फायर ऑपरेटर के इक्कीस सौ आठ पद थे, इसके लिए अड़तीस सौ ने आवेदन किया था। चूँकि ये चार गुना से कम थे इसलिए मुख्य परीक्षा के लिए बुलाया गया और इनमें से अट्ठाईस सौ ने मुख्य परीक्षा दी और जब सभी को बुलाया गया तब उनकी योग्यता चेक नहीं की गई थी। मगर पेपर लेने के बाद जब आयोग ने इनकी योग्यता चेक की तो केवल 850 उम्मीदवार ही ऐसे थे जो योग्य थे और उनकी उनके शैक्षणिक योग्यता के प्रमाण पत्र आवेदन के समय अपलोड थे। और अब वही उम्मीदवार जो बाहर रह गए हैं आयोग पहुंचकर दावा कर रहे हैं कि उनके प्रमाण पत्र अब ले लो। तो इसको लेकर कहा गया कि उन्होंने आवेदन के समय अपने प्रमाण पत्र अपलोड नहीं किए थे, अब कैसे लिए जा सकते हैं। और वहीं पर दो ऐसे ग्रुप हैं गाइस जिनमें एक भी उम्मीदवार पास नहीं हुआ। इस तरह कुछ ऐसे ग्रुप हैं जिनमें योग्यता योग्य उम्मीदवार न होने के कारण पद है वो रिक्त रह गए हैं। नेक्स्ट अपडेट भी ले लेते हैं। तो नेक्स्ट अपडेट है गाइज आपका हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ग्रुप डी के लिए कभी भी आपका पोर्टल विकल्प का पोर्टल है वो जारी कर सकता है।
और आयोग ने लगभग छप्पन हज़ार उम्मीदवारों को इसको लेकर शॉर्ट लिस्ट किया है, जिनमें मतलब जिनसे विकल्प भरवाया जाएगा और विकल्प भरवाने के लिए पाँच से सात दिन का टाइम दिया जाएगा। और आप सभी को पता है कि पहले ग्रुप सी की भर्ती पूरी होगी और उसके बाद ग्रुप डी की भर्ती पूरी होगी। और यहाँ पे बताया गया कि उस विकल्प भरवाने के बाद अगली प्रक्रिया आंतरिक तौर पर चलती रहेगी। और यहाँ पे आरो इसके अलावा यहाँ पे बताया गया है कि हरियाणा पुलिस ने सिपाही के छः हज़ार पदों का आग्रह पत्र भेज दिया है। अब आयोग कभी भी इस आपका जो हरियाणा पुलिस का विज्ञापन है वो जारी कर सकता है। और उम्र में तीन साल की छूट पहले दी गई है। इसके लिए गाइज वही आवेदन कर सकता है जिन्होंने ग्रुप सी का सीटी पास किया है। आवेदकों में से आयोग पहले पीएमटी के लिए बुलाएगा, उसके बाद पीएसटी होगा, उसके बाद नॉलेज टेस्ट होगा। और नॉलेज टेस्ट के लिए आप सभी को पता है कि चार गुना उम्मीदवार बुलाए जाएंगे, तो इसलिए आयोग तब तक आपका पीएमटी और पीएसटी करता रहेगा जब तक ये चार गुना उम्मीदवार है वो नहीं मिल जाएंगे। और वहीं पर गाइस सिपाही पदों का विज्ञापन जारी होने के बाद सीटी में बदलाव हो सकता है। आप सभी को पता है कि इसकी जो इसमें कई प्रकार की खामियां थी, जिसके कारण लगभग तीन साल से कोई भी भर्ती है वो नहीं हो पाई। इसलिए इन कमियों को नए सिटी से दूर किया जा सकता है। सबसे बड़ा बदलाव सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंकों और चार गुना के बजाय बारह से चौदह गुना बुलाने या फिर सिटी क्वालिफाई करने को लेकर हो सकता है। और वहीं पर गाइस जब ग्रुप सी के ग्रुप नंबर एक, दो और उनचास बी का पेपर आपका अट्ठारह फरवरी को संभव है। और इसमें ये इस इसको लेकर उन्होंने बताया कि अन्य ग्रुप के लिए चूंकि चार गुना से ज़्यादा उम्मीदवार हैं, इसलिए उन्हें शॉर्टलिस्ट करने का काम चल रहा है। और वहीं पर आयोग का प्रयास है कि 20 फरवरी से हर रोज़ या फिर एक आध दिन छोड़कर शाम को चार से छः बजे की शिफ्ट में किसी न किसी ग्रुप का पेपर लिया जाता रहे, ताकि बचे ग्रुपों के पेपर लिए जा सके। तो गाइज़ यहाँ पे आप सभी जो अब हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग आगामी अठारह फरवरी को ग्रुप नंबर एक, दो और उनचास बी का पेपर ले सकता है। तो जो भी कैंडिडेट इन ग्रुपों से रिलेटेड पेपर देने वाला है वो अपनी तैयारी पुख्ता रखे।
अपनी तैयारी ज़ोरों शोरों से करते रहे। और ग्रुप नंबर एक है आपका जेई सिविल और ग्रुप नंबर दो है जेई इलेक्ट्रिकल और ग्रुप नंबर उनचास बी आपका लैब लैब टेक्नीशियन के, लैब टेक्नीशियन लैब टेक्नीशियन के पद इसमें शामिल रहेंगे। तो इन ग्रुपों का पेपर आपका अठारह फरवरी को संभव है। तो आज की अपडेट यही थी। आई होप आपको ये अपडेट अच्छी लगी। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। वहीं पर गाइस आप सभी को पता है कि अट्ठाईस सौ पचास में से सिर्फ आठ सौ पचास फायर ऑपरेटर का रिजल्ट ही जारी किया गया है और बाकी जो बाहर रह गई हैं ऐसे आवेदक अपने रिजल्ट को लेकर HSSC ऑफिस पर धरने पर बैठे हैं। उनका कहना है कि उन्होंने अपने उस समय जब उन्होंने ऑनलाइन आवेदन सबमिट किया था तो उस समय HSSC के सॉफ्टवेयर पर ही जनरेट हुई थी रिसिप्ट में ऑल डॉक्यूमेंट अपलोड लिखा था और इसमें इससे साफ है कि गलती HSSC की है। वह विभाग अपनी गलती को आवेदकों के सिर गलती मंड रहा है। बाकी HSSC की गलती है या फिर कैंडिडेट की गलती है, ये आपको एक दो दिन में पता चल ही जाएगा कि किसकी गलती है। तो आज की अपडेट यही थी। आई होप आपको ये अपडेट अच्छी लगी। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें।